Very good morning students. Today we have to learn prepositions. Prepositions ये शब्द मैं आपको बताती हूँ, मैं कुछ पिक्चर के थ्रू बताऊंगी, ठीक है। जैसे पहली पिक्चर दी हुई है कि एक कैट बेड के ऊपर है, ठीक है। तो अगर कोई चीज़ किसी चीज़ के ऊपर रहती है, जैसे अभी कैट है, अगर चेयर है, चेयर के ऊपर बॉल है, तो वहाँ पे हम ऑन लगाएंगे। ऑन शब्द मतलब कि ऊपर रहता है तब लगाते हैं। जैसे ये देखिए, ये दिया हुआ है the cat is on the bed, मतलब ये कैट जो है बेड के ऊपर है, तो इसमें हम क्या लगाएंगे, ऑन। और यही कैट अगर बेड के नीचे होती, इस बेड के नीचे होती, तो यहाँ हम लगाते अंडर, ठीक है। और अब यहाँ देख लीजिए आप लोग सेकंड में, the rat is in the basket. चूहा कहाँ है, बास्केट के अंदर है। चूहा कहाँ है, बास्केट के अंदर घुसा हुआ है, ठीक है। अगर कोई बॉक्स है, बॉक्स के अंदर पेंसिल है, तो वहाँ पे हम लगाएंगे कि the pencil is in the box. Pencil किसके अंदर है, बॉक्स के अंदर, तो वहाँ क्या लगाएंगे हम लोग, इन लगाएंगे, I N इन। और अगर वही पेंसिल हमारे बॉक्स के ऊपर रखी होती तो वहाँ क्या लगाते, ऑन। ओके, फिर दिया हुआ है हमारा next, the dog is under the bed. Dog कहाँ है, बेड के अंदर, मतलब बेड के नीचे छिपा हुआ है, ठीक है। तो वहाँ क्या लगाएंगे, अंडर। और यही डॉग अगर बेड के ऊपर होता तो वहाँ लगाते हम लोग ऑन। ऊपर अगर होता, बेड के ऊपर बैठा होता। और यही डॉग अगर बेड के अंदर, मतलब बेड के अंदर घुसा होता, जैसे कि जैसे ये रेट रेट घुसा है, तो वहाँ हम लोग इन लगाते हैं, ठीक है। फिर क्या है, the book is on the table. अब बुक देखिए टेबल के ऊपर रखी हुई है, तो वहाँ क्या लगाएंगे हम लोग, ऑन लगाएंगे। बुक टेबल के ऊपर रखी है तो क्या लगाएंगे, ऑन। ओके, फिर है, इसको हमने अगर पढ़ लिया, the cat is under the table. अब ये टेबल के अंदर घुसी हुई है कैट, कहाँ घुसी है, टेबल के अंदर घुसी, तो क्या लगाएंगे उसमें, अंडर। और ये मंकी जो है पेड़ के ऊपर बैठा हुआ, तो जब पेड़ के ऊपर मंकी बैठा है तो वहाँ पे हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं। ओके, अगर पेड़ के नीचे मंकी बैठा होता तो हम लोग वहाँ पे अंडर लगाते कि वो पेड़ के नीचे है, ठीक है। फिर है हमारा The puppy is between two monkey. जो पप्पी है वो कहाँ है? The puppy is between two monkeys. Puppy दो मंकियों के बीच में बैठा हुआ है, तो वहाँ पे क्या लगाएँगे? बिटवीन लगाएँगे। अगर कोई चीज़ ऊपर रखी हुई है, टेबल की रखी ऊपर रखी हुई है, चेयर के ऊपर रखी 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 है, तो वहाँ हम लोग ऑन लगाएँगे। और, और पेड़ के ऊपर जैसे मंकी बैठा हुआ है तो वहाँ हम लोग ऑन लगाएँगे। लेकिन अगर कोई अंदर घुसा हुआ है, जैसे बेड के अंदर घुसा हुआ है, तो वहाँ हम लोग अंडर लगाएँगे। और अगर कोई बॉक्स के अंदर कोई चीज़ रखी हुई है, मीन्स जैसे बॉक्स को ओपन करो और बॉक्स के अंदर कोई चीज़ रखी है, तो वहाँ हम लोग क्या लगाएँगे? इन लगाएँगे। ठीक है, तो ये ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकते हैं और आएँगे भी कि आपको use of preposition in, on, under का यूज़ करना बताया जाएगा और ऐसी पिक्चर दे दी जाएँगी। लुक एट दिस पिक्चर, ऐसी पिक्चर दे दी जाएँगी और आपको सेंटेंस दे दिया जाएगा, उसमें आपको इन, ऑन, अंडर ये फिल करना होगा। ठीक है, बिटवीन। तो मैं आप लोगों से यही बोलूँगी कि जो भी मैम आप पढ़ा रही हैं तो आपको ध्यान से पढ़ना है और उसको नोटिस करके चलना है कि मैम क्या पढ़ा रही हैं। उससे क्या होगा कि आप आने वाले जो पेपर हैं वो पेपर आपसे अच्छे से बनेंगे। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी स्टूडेंट्स कि आप लोग वीडियोस अब जो भी बनेंगे, जो भी वीडियोस आप लोग देखेंगे तो बहुत अच्छे से देखिएगा, क्योंकि अभी क्या है कि अब हमारा रिवीजन स्टार्ट होने वाला है, अभी तो कोर्स चल रहा है। अब मैं आपको वही वही चीज़ें पढ़ाऊँगी जो आपके लिए इम्पोर्टेंट होगी। ठीक है, जो आपके लिए ज़रूरी है, जो आपके पेपर में आनी है, मैं आपको वही वही चीज़ें पढ़ाऊँगी। तो स्टूडेंट्स, मैम आपसे रिक्वेस्ट करती है कि एक एक वीडियो अच्छे से देखिएगा, सुनिएगा, लिखिएगा। जैसे आप लोग ये लिखेंगे, आपको पिक्चर दे दी जाएगी ऐसी, तो द कैट इज़, ये ब्लैंक्स आपको ऑप्शन दिया जाएगा इन, ऑन, अंडर, तो आपको फिल करना है। मैम ने बताया कि कोई चीज़ ऊपर रहती है तो वहाँ हम ऑन फिल करते हैं, कोई चीज़ किसी के अंदर घुसी रहती है, बास्केट के अंदर रहती है, तो वहाँ हम लोग इन यूज़ करते हैं। और ये अगर बेड के नीचे है डॉग तो हम लोग अंडर का यूज़ करते हैं। अभी टेबल के ऊपर बुक रखी है तो यहाँ ऑन का यूज़ करेंगे। मंकी बैठा हुआ है किसके ऊपर, पेड़ के ऊपर बैठा हुआ है तो ऑन का यूज़ करेंगे। डॉ कैट किसके अंदर घुसी हुई है, टेबल के अंदर घुसी हुई है, तो यहाँ हम लोग अंडर यूज़ करेंगे। और ये दोनों के बीच में, दोनों मंकीज के बीच में ये हमारा पपी बैठा हुआ है, तो यहाँ हम लोग बिटवीन यूज़ करेंगे। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों को कि आपको अच्छे से करना है। Okay, I hope you understand that.
My birds, so please I will request you कि ये होमवर्क आपको करना है। नहीं करना है तो आप इसको पढ़िए, बार बार पढ़िए कि इन कहाँ यूज़ होता है, अंडर कहाँ यूज़ होता है और ऑन कहाँ यूज़ होता है, बिटवीन कहाँ यूज़ होता है। ठीक है, जब आप बार बार पढ़ोगे उस चीज़ को तो आपको जानकारी हो जाएगी कि हमें इस तरीके से करना है। ओके, क्योंकि बार बार कोई चीज़ हम करते हैं, जब आप टू का टेबल आप बार बार पढ़ते हो, बार बार पढ़ते हो तो आपसे टू का टेबल बनने लगता है, है कि नहीं? लेकिन आप पढ़ना छोड़ देते हो तो आपसे टू का टेबल नहीं बनता है। इसलिए स्टूडेंट्स कोशिश करिएगा कि आप लोग इसको बार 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 पढ़िएगा, तो जब बार बार पढ़ेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि इन कहाँ यूज़ करना है, ऑन कहाँ यूज़ करना है, अंडर कहाँ यूज़ करना है और बिटवीन कहाँ करना है। ठीक है, so see you tomorrow students, have a nice day.